स्वागत है आप सबका सीपीएल के मैच नंबर तेरह के अंदर। ये मुकाबला है बारबाडोस रॉयल्स बनाम एंटीगा एंड बारबुडा फैल्कन्स के बीच में, जो खेला जाएगा kensington oval bridgetown Barbados के ऊपर। इस सीपीएल के अंदर इस वेन्यू के ऊपर पहली बार मैच हो रहा है, तो यहाँ की कंडीशंस कैसी होगी इसके बारे में बात करेंगे। वैसे जो मैच टाइमिंग है सुबह के साढ़े चार बजे है। और सबसे पहले पॉइंट टेबल का रुख करूंगा मैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। जो बारबाडोस रॉयल्स है इस टूर्नामेंट के अंदर दो मैचेस खेली है, दोनों जीती है और पॉइंट्स टेबल के ऊपर दूसरे स्थान के ऊपर है। वही जो दूसरी टीम है इन्होंने इस टूर्नामेंट के अंदर छह मैचेस खेल लिए। रीजन ये था जो स्टार्टिंग के मैचेस हो रहे थे ना सीपीएल में, वो इनकी होम ग्राउंड के ऊपर हो रहे थे एंटीगा के अंदर। तो इस टीम ने छह मैचेस खेले, सबसे ज़्यादा दो जीती, चार हारी है। बट एक पॉजिटिव ये है कि ये जो दो पिछले मैचेस है ना एंटीगा, ये जीत के आ रही है। तो इस गेम में दोनों टीम्स अपना मोमेंटम साथ में लेके आ रही है और देखते हैं इस क्लैश के अंदर कौन सी टीम किसके ऊपर ज़्यादा हेवी जाती है। तो सबसे मेन चीज़ क्या है देखो इस वीडियो के अंदर, जो वेन्यू है ये बहुत इंपॉर्टेंट है in the point of view जब आप फैंटेसी टीम बना रहे हैं कि पिच किस तरह से बिहेव करेगी इसके बारे में बात करूंगा। आपने इस वेन्यू के ऊपर वर्ल्ड कप का फाइनल देखा होगा जिन्होंने बहुत से इंडियन फैंस को खुशी दी थी हमारे क्रिकेटर्स ने, तो वो जो मेमोरीज है वो फिर से ताज़ा होंगी इस वेन्यू के ऊपर जब मैच देखेंगे। बस ये सीपीएल का मैच होगा, विंड फैक्टर यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट होता है। फिर कुछ टैक्टिकल डेटा, हर एक प्लेयर के स्टैट्स हैं, मैचअप्स हैं बड़े इंटरेस्टिंग। और लास्ट में हम देखेंगे द टैक्टिकल डेटा, जो लेफ्ट आर्म पेसर को टीम कैसा खेलती है, लेग स्पिन को कैसा खेलती है। तो मजा आएगा, इंटरेस्टिंग वीडियो रहने वाली है। फैक्ट्स और डेटा के ऊपर बेस पे हम बात करेंगे। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, फायदा क्या है, लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आएगी मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा। टेलीग्राम का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। चलते हैं pitch report की तरफ। kensington oval के ऊपर मैच, जहां पर 29 जून को मैच हुआ था। और भाई साहब क्या मैच था इंडिया साउथ अफ्रीका का। एक टाइम पे सबको लग रहा था 30 बॉल में कुछ 29 चाहिए था कि साउथ अफ्रीका फाइनल की ट्रॉफी उठा चुकी है। कुछ हमारे भारत के अंदर चाचाओं ने टीवी भी बंद कर दी थी, यार बंद करो, हटाओ उसको, लगाओ समाचार लगाओ, न्यूज़ लगाओ, ऐसा माहौल बन गया था। फिर बाद में आते हैं वहाँ पे जस्सी, आते हैं बुमराह और मैच को पलटा। हुआ क्या था उसमें, टीम इंडिया आती है, द किंग शो देखने को मिला उस मैच के अंदर। एक सौ सतहत्तर का टारगेट दिया टीम इंडिया ने, साउथ अफ्रीका 170 बना पाई। इससे पहले 115 बना और यह टारगेट चेस हो गया था 9.4 ओवर्स के अंदर। फिर 128 बना टारगेट चेस 11 ओवर के अंदर, 181 बना टारगेट चेस नहीं हुआ, 201 बना टारगेट चेस नहीं हुआ। तो एक अच्छा स्कोरिंग वेन्यू है ये, एकदम हाई स्कोरिंग भी नहीं है ना एकदम लो स्कोरिंग है। बट यहाँ पे पहला मैच है वर्ल्ड कप के बाद, तो आप समझ सकते हो करीबन दो महीने बाद यहाँ पे डेढ़ दो महीने बाद क्रिकेट हो रही है। तो जो कंडीशंस होंगी वो मेरे हिसाब से बैटर्स के फेवर में जा सकती हैं। 180 के आसपास स्कोर बन सकता है। और बारबाडोस रॉयल्स का घर है, इकतीस में से सोलह मैच जीती है और एंटीगा पहली बार इस वेन्यू के ऊपर खेलेगी। बैटिंग फर्स्ट चार इस वेन्यू के ऊपर चेस करते हुए चार मैचेस जीते गए। मैं पिछले आठ मुकाबलों की बात करता हूं तो ये बारबाडोस रॉयल्स का होम ग्राउंड है और इस वेन्यू के ऊपर जो पिछला मैच था इंडिया साउथ अफ्रीका का, ग्यारह विकेट पेस, तीन विकेट स्पिन ने निकाला। ओवरऑल विकेट कॉलम क्या कहता है, जो आठ मैचेस पिछले हुए हैं उसमें पेसर्स ने सत्तर विकेट निकाला है, पहली पारी में चालीस, दूसरी पारी के अंदर तीस। Right arm pacer forty seven, left arm pacer तेईस और जो स्पिनर्स हैं वो तैंतीस विकेट निकाल पाए हैं। पहली पारी में बीस में साइड होता हूँ, दूसरी पारी के अंदर तेरह, जिसमें ऑफ स्पिनर्स का दस, लेग स्पिनर्स का ग्यारह, चाइनामैन का दो, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का दस विकेट है। और मैं क्षमा चाहता हूँ यार, थोड़ा सा आपका लिंक तोड़ रहा हूँ। ये जो लाइटिंग अभी आपको दिख रही है मेरी, ये थोड़ी सी ख़राब है क्योंकि मैं कहीं बाहर हूँ और आने वाले दस बारह दिन कहीं बाहर ही रहेंगे, तो थोड़ा सा आपको काम चलाना पड़ेगा। मैं कोशिश करूँगा जो अगले कुछ वीडियोज़ हैं वो दिन के अंदर शूट कर लूँ मैं सनलाइट में, तो ज़्यादा बेहतर आपको क्वालिटी देखने को मिलेगी। तो ये जो पिच है केंसिंगटन की, इस तरह से दिखती है। बहुत सारे यहाँ पे मैचेस हुए थे during the T twenty world cup. तो पिचेस आप देख सकते हैं, यूएसए वेस्ट इंडीज़ की पिच है ये, और उसके डायमेंशंस थे चौंसठ बासठ, इक्वी डिस्टेंस थी ये, सामने चौहत्तर। और आपको ध्यान रखना है जिस तरफ ये स्टेडियम की सोलार रूफ है ना, आपने देखी होगी, जहाँ पे याद करो किसने छक्का मारा था, माइकल जोन्स ने इंग्लैंड के खिलाफ। तो ये जो है ना, इसकी तरफ विंड बहती है ऐसे टूवर्ड्स द सोलार रूफ, और वहाँ जब विंड बहती है तो जो बल्लेबाज हैं वो कोशिश करते हैं कि विंड के साथ छक्का मारें। अब जो लेफ्टी बैटर होगा इस एंड से यहाँ छक्का मारेगा, और जो राइट ही बैटर यहाँ से बैटिंग कर रहा होगा यहाँ से, मैं दोबारा मार्क करता हूँ, राइट ही बैटर यहाँ से बैटिंग करेगा इस जगह से, तो वो सीधा यहाँ बॉल लपेटेगा। तो विंड फैक्टर है इस मैच के दिन तेरह किलोमीटर का, ये आपको ध्यान देना है। ये अलग अलग डायमेंशन से एक छोटी साइड देखो, shorter boundary with the wind direction, David Warner, Travis Head goes big, ये हुआ था उस गेम में। मोइन अली, डेविड वार्नर, ये देखो आप, ये स्टेडियम पिच, बहुत सारी पिचेस थी यार वर्ल्ड कप के अंदर। तो बारबाडोस पे टर्न भी देखने को मिला था कुछ गेम्स के अंदर, एक्स्ट्रा बाउंस था वेरिएबल स्पिनर्स के लिए, बट वो सारे हाई क्वालिटी स्पिनर्स थे, आदिल राशिद ये सब। तो ये है भाई सब pitch report और वेदर फोकास्ट आपने देखनी है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये देखो आप वेदर फोकास्ट, वेडनेसडे के दिन मैच शाम को वहाँ सात बजे और तेरह किलोमीटर के आसपास विंड फैक्टर है। आगे चलते हैं। तो इस गेम में डेविड मिलर और केशव महाराज दोनों अवेलेबल है सिलेक्शन के लिए। शमार ब्रुक्स बाहर जाएंगे, दोनों वेलाला ये भी बाहर जा सकते हैं इस गेम के अंदर, आपको ध्यान देना है। दोनों टीम्स ने एक मैच खेला है, उसको बारबाडोस रॉयल्स ने एक तरफा जीता था क्विंटन डिकॉक स्ट्रोम की वजह से। जब बात आती है डिकॉक की, one of the finest cricketer around the globe, open करेंगे रखें कॉनवेल की एलेक एथनेज आते हैं, Rovman Powell, David Miller, Jason Holder, Nyeem Young, Keshav Maharaj, Maheesh Theekshana आएंगे, नवीन और बर्ड मकॉय।
अब चलते हैं एंटीगा की तरफ, तो ब्रैंडन किंग ओपन करते हैं जस्टिन ग्रीव्स के साथ। शायद इस सीजन के अंदर जितना मैंने सुना है क्रिस ग्रीन ही कप्तानी करेंगे। ब्रैंडन किंग अभी अपनी फिटनेस पे ध्यान दे रहे हैं, तो खैर कैप्टनसी पे वो ध्यान नहीं दे पाएंगे, ऐसा मैंने सुना था कमेंटेटर से। अब वो टीम मैनेजमेंट का कितना उसमें सपोर्ट है क्या है वो देखते हैं आगे आने वाले मैचेस में। जो पिछला मैच था किंग खेला था as a non captain. Sam Billings, Jewel, Andrew Imad Wasim, Fabian Allen, Roshan Primer, Shamar Springer, Chris Green, Mohammad Amir. इस टीम में एकमात्र लेफ्टी बैटर इमाद वसीम, कभी भी इनको प्रमोट किया जा सकता है क्योंकि सामने एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है केशव महाराज। वैसे कोई दिक्कत तो नहीं आनी चाहिए इनको। अब देखते हैं पावर प्ले के अंदर टीम्स कैसे बैटिंग करती है। तो एंटीगा ने अभी तक जो मैचेस खेले हैं कुल मिला के उसके अंदर पावर प्ले में कुल मिला के छः विकेट गवाया पांच मैचेस में। मेरे पास सिक्स मैच की डेटा नहीं आई थी तो मैं ऐड नहीं कर पाया, तो आप ये पढ़ लो तब तक। और जो बारबाडोस इन्होंने पावर प्ले के अंदर दो विकेट गवाए, यहाँ लिखा है रन 126 बनाया, बेहतर बॉल फेस करके 63 की एवरेज है, 175 का स्ट्राइक रेट है। ये एंटीगा के नंबर है ऊपर की तरफ। ये भी पावर प्ले में आमतौर पर अच्छा खेलती है, पिछले गेम में भी हमने देखा था। इवन फखर जमान जस्टिन ग्रीव्स की जोड़ी अच्छी थी, अब फखर जमान जा चुके हैं और ब्रैंडन किंग और जस्टिन ग्रीव्स की जोड़ी सुपर हिट बन चुकी है। मिड फेस के अंदर एंटीगा ने पंद्रह विकेट लूज किया, मिड फेस में विकेट लूज करती है, लास्ट गेम में भी हमने देखने को मिला। याद रखना आपको एंटीगा एंड बेरबुडा फैल्कन्स का जो मिडल ऑर्डर है वो खत्म है पूरा, अभी तक ऐसा देखने को मिला है, कुछ अनहोनी हो जाए तो बात अलग है। और बारबाडोस ने मिड फेस के अंदर तीन विकेट लूज किया, दो मैचेस के अंदर थर्टी नाइन की एवरेज है। डेथ फेस के अंदर एंटीगा ने ग्यारह विकेट लूज किया, इक्कीस की औसत है, और बारबाडोस ने चार विकेट लूज किया डेथ फेस में। बॉलिंग डिपार्टमेंट एंटीगा ने पाँच विकेट निकाला है, पाँच इनिंग्स में पावर प्ले में नौ की इकोनॉमी रख के। बारबाडोस ने पांच विकेट निकाला, आठ की इकोनॉमी रख के। शानदार प्रदर्शन रहा है थिक्शन इवन दुनित वेलालगे ने भी अच्छी बॉलिंग कराई थी पावर प्ले में। एंटीगा डेथ ओवर्स और मिडल फेस में देखें तेरह विकेट निकाला है, बारबाडोस ने छः विकेट निकाले हैं। डेथ फेस के अंदर एंटीगा ने ग्यारह, क्योंकि मैचेस भी ज़्यादा खेले हैं, और बारबाडोस ने छः, बहुत बेहतर बॉलिंग कराई है। रकीम कॉर्नवेल का चौंतीस रन है हेड टू के अंदर, और वेन्यू के ऊपर आठ मैचेस में टू फिफ्टी टू रन है, सेवेंटी एट not out, अठारह उन्नीस जीरो सत्रह अठारह एक सौ दो। दो बहुत अच्छी पारी है, वो दो ऐसी इनिंग्स थी कि सीधा ये ड्रीम टीम का कैप्टन बन गया और बाकी मैचेस में फ्लॉप हुआ है। तो इसका खेलने का अंदाज ही ऐसा है, या तो हिट या तो मिस। क्वेनी डीकॉक एटी सेवन गया था लास्ट टाइम हेड टू हेड में, और वहां पर इन्होंने कीपिंग से दिए थे कुल मिला के बीस पॉइंट, आठ कैच का एक और एक स्टंपिंग का बारह पॉइंट। वेन्यू पे उनचालीस रन है और एक कैच पकड़ा था भाई ने यहाँ। कदीम अलेन सात रन है, वेन्यू के ऊपर हेड टू हेड नहीं खेला। पिछले गेम में तीस रन की पारी थी, बहुत अच्छी इनिंग्स रही थी इनकी वो। शमार ब्रुक्स ने इक्कीस किया, मुश्किल है खेलना, बट मैंने आपको नंबर्स दिए हैं। वेन्यू के ऊपर दो फिफ्टी है बैटिंग से फर्स्ट करते हुए। और दूनत वेल्लालगे एक मैच में एक विकेट। ये अगर खेलते हैं तो एक पॉइंट ये कि लेफ्टी है, कभी भी इसको प्रमोट किया जा सकता है अप इन द ऑर्डर, क्योंकि सामने फैबियन एलन, इमाद वसीम दो दो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स अगर खेलता है तो मेरे हिसाब से मुश्किल है। रोवन पॉल ने एक हेड टू हेड खेला था, बैटिंग नहीं आई थी। वहीं जब बात करते हैं जो ये हमारे भाई है रोवन पॉवल, तो इसके अंदर देखो क्या है सीन, कहाँ गए रोवन, बारह मैचेस इस वेन्यू के ऊपर खेले हैं और ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करता है बंदा। तीन सौ रन है यहाँ पर, एक शतक है और हर मैच में इसने लगभग अच्छी इनिंग्स खेली है, पैंतीस नबाद पैंतीस नबाद चेस पे, forty nine not out, thirty one not out, इस तरह से। फिर जस्टन होल्डर आते हैं, एक मैच में दो विकेट है बॉलिंग फर्स्ट, वेन्यू के ऊपर तैंतीस मैचेस में दो सौ पैंतीस रन, इकतालीस विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट सोलह में पच्चीस, बॉलिंग सेकंड सोलह में सोलह। एक तो खुद यहाँ का लोकल प्लेयर है, उसको कंडीशंस के बारे में बहुत अच्छे से पता है होल्डर को, और आमतौर पर यहाँ बहुत बेहतर बॉलिंग कराता है ये बॉलिंग फर्स्ट में। नईम यंग चार मैचेस में जीरो विकेट है, बॉलिंग तो खैर मुश्किल ही कराएं यार, पिछले में गेम में नहीं कराया तो इस गेम में तो क्या ही चांस है। सत्रह नाबाद, ग्यारह रन तीन विकेट, चौवन रन दो विकेट, और हेड टू हेड खेला था, बैटिंग नहीं आई थी। मैच तिक्सेना दो विकेट है बॉलिंग फर्स्ट। वैसे नईम यंग ना पिछले मैच का हीरो था, इसने मैच जिताया था अपनी टीम को। मैच तीक्षणा का दो wicket bowling first head to head में, नवीन का एक में एक, वेन्यू के ऊपर भी एक विकेट है। बहुत एक्सपेंसिव रहता है ये जो ये टूर्नामेंट है ना अपना सीपीएल इसके अंदर। ओबर्ड मकॉय का तीन विकेट है हेड टू हेड में, बहुत अच्छा स्पेल रहा था। वेन्यू के ऊपर छः मैचेस में चार विकेट है, देखने लायक होगा अपने फॉर्म को कैसे कंटिन्यू करते हैं। मिलर हेड टू हेड नहीं खेला, वेन्यू के ऊपर तीन मैच में फोर्टी सिक्स रन है, ग्यारह चौदह इक्कीस है। और ये केविन विकम है, ये भी बहुत अच्छे डोमेस्टिक सीजन से आ रहे हैं। एलिक एथेनियस का चार मैचेस में नाइन्टी फाइव रन है, और जो including is best knock on the CPL seventy six, venue पे एक रन है, batting second, I mean head to head में, ना कि वेन्यू पे। आगे चलते हैं यार, केशव का दो विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट सेवन पॉइंट सेवन की इकोनॉमी है। तो देखो पिछले गेम में थिक्सेना ने पहला तीसरा ग्यारहवा तेरहवा डाला, बिलाल के दूसरा पांचवा सातवां नौवा, होल्डर का चौथा चौदहवा अठारहवा फिर बीसवा। बट ये देखें आप, नवीन ने छठवां पंद्रहवा सत्रहवा उन्नीसवां डाला, अवॉइड ने आठवां दसवां सोलहवां अठारहवा। तो ये जो होल्डर और ये थे अपने अबॉइड मकॉय, इन्होंने ओवर शेयर किया था। होल्डर ने अबॉइड मकॉय का कुछ पार्ट ऑफ द बॉल डाली थी और पार्ट ऑफ द ओवर कह सकते हैं, और पार्ट ऑफ द बॉल नहीं। कॉर्नवेल ने बार बार डाला। ब्रेंडन किंग पंद्रह मैचेस खेल चुके हैं, पचपन की औसत है, फोर नाइन्टी टू रन है। इस टीम के खिलाफ इनको रन बनाना बहुत पसंद है, हाईएस्ट एवरेज है इस यानी सीपीएल टीम ये यही है। वेन्यू के ऊपर ग्यारह मैचेस में टू नाइन्टी टू रन है और बहुत अच्छी नॉक खेली इस टीम के अगेंस्ट जब भी खेला हो। जस्टिन ग्रीव्स का चार मैचेस में चौवालीस रन, एक्स प्लेयर है बारबाडोस का, ग्यारह सत्ताईस नबाद चेस पे छः। कॉफी जेम्स का दस रन है बैटिंग फर्स्ट, रिसेंट फॉर्म अच्छा था लास्ट गेम के अंदर सिर्फ, और टूर्नामेंट को अच्छे से स्टार्ट किया था बाईस और सैंतीस की पारी के बाद, फिर तीन गेम फेलियर आए, फिर लास्ट गेम अच्छा गया इसका।
सैम बिलिंग्स ने आठ किया है वेन्यू के ऊपर चार मैचेस में इकसठ रन है, दो पाँच तेरह नाबाद इकतालीस। जेवल एंड्रू ने फोर्टी एट किया था एटवुड के अंदर, वेन्यू पे नहीं खेला। शमार स्प्रिंगर ने दो मैचेस में चौदह रन बना के तीन विकेट निकाला इस टीम के अगेंस्ट बॉलिंग सेकंड करते हुए, और हिट the deck bowler है, यहाँ काम आ सकता है। छः मैचेस में पाँच विकेट है। अनइवन बाउंस देखने को मिला था यहाँ पे वर्ल्ड कप के दौरान भी कई गेम्स में। इवन इसके यहाँ पे चार इनिंग्स में पाँच विकेट है, दस का स्ट्राइक रेट जो बहुत बेहतर I think. Chris green का पंद्रह में दस wicket, forty six run, bowling first दस मैच में सात, बॉलिंग सेकंड पाँच में तीन विकेट है। डेविड मिलर, एलिक एथनेज और क्विंटन डिकॉक तीन तीन लेफ्टी होंगे, लेट भी बॉलिंग कराने आएंगे, अपना एक और बचा के रखेंगे। वेन्यू के ऊपर चार मैचेस में छः विकेट है, चौंतीस रन है, कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ वैल्यू मिली जाती है with the bat with the ball. Imad का नौ मैचेस में सत्तावन रन नौ विकेट है, पिछले मैच की हीरो सत्रह रन की पारी प्लस दो विकेट। ओवरऑल वेन्यू के ऊपर तीन में तीन विकेट है, बावन रन है। रोशन प्राइमस का सात मैचेस में सतहत्तर रन पाँच विकेट है, वेन्यू के ऊपर पाँच मैचेस में छः विकेट बयालीस रन है। फैबियन एलन दस मैचेस में पाँच विकेट एक सौ तीस run, over cut out हो सकते हैं इस गेम के अंदर। पिछले मैच में तो आपको पता फिफ्थ टाइम यूज पिच थी वो, तो खैर फोर्थ टाइम यूज पिच थी, तो पांचवी बार वहाँ मैच हो रहा था। इस गेम में चांसेस ओवर कटने के, ये आपको ध्यान रखना है। विद the bat value है, पिछले दो गेम्स में बहुत अच्छे टच में दिखे हैं, पच्चीस नाबाद तेरह नाबाद। आमिर का चार में दो विकेट, वेन्यू के ऊपर चार में तीन विकेट है। Fakhar Zaman is unavailable, Harry Wall junior और ये Joshua James, Kevin Pittman, Teddy Bishop. पिछले गेम में आमिर ने पहला तीसरा पाँचवा अठारह डाला, बहुत अच्छा स्पेल रहा था भाई का। क्रिस ग्रीन ने दूसरा चौथा दसवां सोलहवां और कॉफ़ी ने डाला था छठवां आठवां बारहवां चौदहवां। इमाद का सातवां तेरहवां पंद्रहवां बीसवां, फैबियन का था नौवां ग्यारहवां सत्रहवां उन्नीसवां। मैचअप्स देखते हैं फटाफट। डिकॉक वर्सेस फैबियन एलन, सत्ताईस गेंद सैंतीस रन सात इनिंग्स में एक बार आउट किया है। कॉनवेल वर्सेस इमाद वसीम, उन्नीस बॉल अठारह रन पाँच इनिंग्स में दो बार आउट किया। बैटल बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है हमेशा जब भी Rahkeem Cornwall left arm orthodox उनको फेस करते हैं। हमने करियर के अंदर सत्ताईस इनिंग्स में तेरह बार लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स उनके सामने आउट हो चुके हैं। यहाँ पर आपको डेटा दिख रही होगी। और जो फैबियन एलन है, इन्होंने इनको दो इनिंग्स में दो बार आउट किया, तेरह बॉलों में छः रन देके। दिक्कत ही दिक्कत है इनको। ब्रुक्स हेडीवार जूनियर एक एक बार आउट किया। रोवन वर्सेस आमिर, चौंतीस गेंद अड़तीस रन आठ इनिंग्स में तीन बार आउट किया। एपिक बैटल होती है ये। होल्डर वर्सेस इमाद, इकतालीस गेंद सैंतीस रन आठ पारी में तीन बार आउट किया। एलिक एथनेज वर्सेस रोशन प्राइमस एक बैटल है। Fakhar Zaman, Justin Greaves versus Cornwall दो गेंद दो run. Roshan Primus versus Powell, Imad भाई वर्सेस होल्डर तेईस गेंद उन्नीस रन सात इनिंग्स में तीन बार आउट कर रखा है। अपनी कटर्स डालते हैं बाहर वाली लाइन लेंथ पकड़ के। फैबियन एलन वर्सेस नईम, तीन बॉल एक रन दो इनिंग्स में दो बार आउट किया। थिक्सिना ने इनको तीन बॉलों में चार रन देके दो इनिंग्स में दो बार आउट किया है। और इस स्पिन के सामने ना पहली बॉल से हार जाते हैं, ये स्टम्प की बॉल को मिड विकेट के ऊपर घसीटते हैं एकदम स्क्वायर लेग की तरफ, और वहाँ कई बार इनके डंडे गुल हो जाते हैं। केशव ने एक बार आउट किया आठ बॉल में नौ रन देके इसको। कॉफ़ी जेम्स वर्सेस होल्डर तीन ball zero run. Obed McCoy.
वर्सेस क्रिस ग्रीन की बैटल रही है। सैम बिलिंग्स ज़्यादा योगदान नहीं रहा अभी तक इस टूर्नामेंट में। Brandon King against Holder 83 गेंद 101 रन, नौ इनिंग्स में तीन बार आउट किया। नवीन ने ग्यारह बॉलों में आठ रन देके तीन पारी में दो बार आउट किया। एकमात्र जो उन पे थ्रेट है वो इन्हीं का है। और ये दोनों टीम्स किसको कैसा खेली है भाई, ये जो टीम है ना बारबाडोस, लेफ्ट आर्म पेसर को धोती है और एंटीगा ने चार विकेट दिए हैं। भाई मैं सीरियसली कहूँ मेरी हालत नहीं है आज वीडियो बनाने की, बट मैं बना इसलिए रहा हूँ कि मैंने टूर्नामेंट कवर किया, ये नहीं कि मैं यूज़र के लिए बना रहा हूँ। कुछ लोग कहेंगे भाई बड़ा ये सिंपति ले रहा है, मैंने एक बार टूर्नामेंट के हाथ लगाया तो मेरी ड्यूटी बनती है उस टूर्नामेंट को पूरा कवर करूँ मैं, तो इसलिए मैं भी कवर कर रहा हूँ क्योंकि चार घंटे की नींद मिल रही है आज के टाइम पे, प्रैक्टिस होती है और शेड्यूल पूरा ऐसा ही रहता है। फिर अभी ई सी एल जो टूर्नामेंट होगा उस वजह से बारबाडोस का अगेंस्ट ऑफ स्पिन जीरो विकेट दिया है, चौबीस बॉलों में छब्बीस रन है, स्ट्राइक रेट एक सौ आठ का, जो इतना ख़राब भी नहीं है इतना अच्छा भी नहीं है, बीच वाला मैं सीन कहूँगा उसको। एंटीगा ने छः विकेट दिया है ऑफ स्पिनर्स को, भैया बारह की एवरेज है, ये ऑफ स्पिनर को बहुत विकेट देते हैं। थिक्सिन है सामने, एंटीगा छः विकेट दिया है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर को और बारबाडोस ने दो विकेट दिया। दोनों team struggles against left arm orthodox spin. और सीपीएल में हमने देखा भी है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिन परेशान करती है, राइट आर्म पेसर्स की डेटा है। अट्ठाईस परसेंट जी एस टी फ्री, यार इसके बारे में बात करना जरूरी है। तीस परसेंट टी डी एस फ्री कहाँ देखने को मिलता है विजन के ऊपर। स्मॉल लीग खेलने के लिए मतलब बेस्ट एप्लीकेशन है, मैं खुद यहाँ स्मॉल लीग खेलता हूँ, आइए साथ में खेलेंगे। Imad Wasim, Jason Holder common captain, link नीचे दिया है विजन इलेवन का। Chris Green, Quinton de Kock differential picks है। फैबियन एलन दिन रात आएगा चमक सकते हैं। ब्रैंडन किंग तो खैर किंग शो प्रोड्यूस कर सकते हैं जिस तरह से लास्ट गेम में टच में दिखे थे। क्वेनी डिकॉक को ले रहा हूँ मैं यहाँ से, और फिर से मैं कहूँगा Jewel Andrew is one of the finest emerging player from this team. यहाँ से मैं बैक करूँगा ब्रैंडन किंग को, और फिलहाल मैं बाद में देखूंगा। जस्टिन ग्रीव्स भी अभी तक दो तीन मैचेस खेला है, तीनों गेम्स में बहुत इंप्रेसिव दिखाई है, पचास पचास पॉइंट, मतलब भाई ने पचास के ऊपर ही करना है। इमाद होल्डर, यहाँ से क्रिस ग्रीन भाई इंपॉर्टेंट है, छप्पन सिलेक्शन परसेंटेज देख के मैं शॉक हो गया। Will is doubtful, let's see क्या होता है, क्योंकि केशव अवेलेबल है इस गेम के अंदर। थिक्सना को ले लेते हैं, ऑफ स्पिन से बहुत अच्छी वैल्यू दे रहे हैं ये, और नवीन की कुटाई हो रही है। मैंने बात भी करी थी स्टार्टिंग में कि कुटाई हो सकती है इनकी वहाँ। आमिर को फ़िलहाल मैं ले लेता हूँ, अबर्ड मकोई को ले लेता हूँ, और फिर बात आती है फैबियन को भी अभी तो ले लेते हैं फ़िलहाल के लिए सेफ चॉइस के हिसाब से। और शमार स्प्रिंगर, नवीन को मैं लास्ट मिनट पे देखूंगा। और जस्टिन ग्रीव्स बहुत बढ़िया प्लेयर है, सामने नई गेंद से थिक्सेना होंगे और स्पिन के सामने थोड़े से वीक हैं। लास्ट गेम में आपने देखा होगा जस्टिन ग्रीव्स ने गूगली पिक नहीं करी थी असरंगा की। तो ये जो इलेवन प्लेयर है ना ये आप पे, मैं हमेशा कहता हूँ भाई मैं मुश्किल काम मैं कर देता हूँ दस प्लेयर का, एक प्लेयर आप ले लो, क्या दिक्कत है उसके अंदर। तो शायद आपके लिए हो सकते हैं नवीन, बॉलिंग फर्स्ट में आप ड्रॉप ही नहीं कर सकते, मैं ले लूँगा नवीन।
अलग जाना है थोड़ा सा, तो आप ट्राई करिए कॉफ़ी जेम्स को, बहुत ही टैलेंटेड लड़का है। जवेल एंड्रू बहुत टैलेंटेड लड़का है ये, तो ये ऐसे कुछ प्लेयर्स को आप रोटेट कर सकते हैं। अभी के लिए फ़िलहाल मैं कॉफ़ी को ले लेता हूँ। जस्टिन ग्रीव्स भी यार बहुत फाइनेस्ट प्लेयर है, अच्छी इसकी हाइट है, रीच है। कैप्टन से में इमाद रहेंगे मेरे लिए, और वाइस कैप्टन मैं इस गेम में मोस्टली जाऊँगा हाँ हाँ de Kock highly rated vice captain है इस गेम के अंदर, बहुत लोग बनाएंगे भी, और लास्ट गेम में रन भी बना के आ रहा है इस टीम के अगेंस्ट, विकेट भी अच्छा होगा यहाँ का। तो all the best, enjoy this game, see you soon. मिलता हूँ आपसे मैं टेलीग्राम के ऊपर सुबह के चार बजे के आसपास। तब तक ले जय हिंद, सी you soon, love you. अपना ध्यान रखिए, अपनों को ध्यान रखिए, एंड।